तो आज मैं शेयर कर रही हूँ दियाइवाइ ग्रीन टी स्किन टोनर स्पेशली फोर समर्स और समर्स में फेस से ओल जदा निकलता है पोर्स जो है वो ओपन हो जाते है और बहुत जदा एकने या रेडने स्किन प्रॉब्लम हो जाती है तो इसके उपर से मैंने गर्म पानी डाला है और इसे एक चम्मा से चला रही हूँ अच्छे से बिक्स कर रही हूँ पानी इदम खौलता हुआ होना चाहिए जिससे इसके जो भी बेनिफिट्स है ग्रीन टी के वो पानी में आ जाए उसके बाद एक धकन लगा के इसे ठंडा होने के लिए रखेंगे फ्रिज में अभी नहीं रखना है इसे धकन लगा के साइड पर कहीं रख दिना है जिससे जो पानी गरम में डाला है वो ठंडा हो जाए और अभी देखिए ग्रीन टी के जो लीव्स है वो उपर सर्फेस पे फ्लोट कर रही है तो जब पूरी तरह से इसका जो भी नुट्रिशनल वैलू कहले या जो भी अच्छाई है वो जो पानी में आ जाएगी तो ये जो लीव्स ये जो फानी को में एक क्लीन प्रे बोटल में एक क्ली erाषी अचैंय और अवस इस इस बहुत ही बेनिफीचल ओता है क्योंकि इसमें भर पूर महता हीए ये नहीं होते है मैं रिडूस Georgi ुपफे innovatively बिग उनी इसान प्रे को रिडूस करते होता है इसमें attacked प्रवी तो काफी अच्छा होता है स्किन के लिए अब यहाँ पे में 5-6 डॉप्स एसेंशल ओय ले रही हूँ इसको एड करूँगी यह भी मैंने गुडवाइब्स का लिया है औरेंज एसेंशल ओयल क्योंकि लेमन ग्रास था इसमें पहले से तो मैं मतलब सिट्रस चीज ही अड करना इसे मैं क्लीन वश्ट फेस पे स्प्रे करूँगी दिन में दो से तीन बार इसे स्प्रे करना है और जब आप से स्प्रे करेंगे तो आपको थंड़क सी महसूस होगी और बिल्कुल जिसे टोनर लगाने के बाद स्किन टाइट सी हो जाती है बिल्कुल वैसा ही कुछ आप पोर्स जो थे वो काफी हद तक मिनिमाईज हो गए है पहले ही इस्तमाल से और अगर आप कंटिनियोस इसे यूज करते हैं तो आपकी जो पफी आईज और डाक स्पोर्स की प्रॉब्लम है वो भी खतम हो जाएगी तास वाल पर चुड़ेज वीडियो वीडियो अच्छा ल जढ़ाय bicamendus प्रॉब्लम कर दो काफल से घचान हो भी खकुड़े हैं और वीडियो प्रॉब्लम हो प्सकार कौर अपका हो था हो अ पच economics झाल और अध है हैं वीडियों से घटाऊ प्रॉब्लम हैं जाईड़े प्र शör बपल्णवा काल चामक्लम को ऐसे भागे हैं जयों